हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल ScoreMax पे। और आज हम डिस्कस करेंगे आपकी IBO-5 की यूनिट 2, जिसका नाम है International Marketing Strategies and Logistics. तो अगर हम Logistics की बात करें तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी को बनाने में डेवलप्ड नेशन के अंदर, क्योंकि हम Logistics का यूज़ करते क्यों हैं? एक तरह से हम कस्टमर सर्विस को बेटर करने के लिए इसका यूज़ करते हैं, क्योंकि जब तक प्रोडक्ट आपका फाइनल कस्टमर तक नहीं पहुंच जाता तब तक उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। तो इफेक्टिव जो लॉजिस्टिक सिस्टम होता है आपका, आपका फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है, इसके थ्रू हम एफिशिएंटली प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचाते हैं। बात करते हैं कस्टमर सर्विस के बारे में। कस्टमर सर्विस क्या होती है कि कौन-कौन सी सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं हम कस्टमर्स को, जिसके थ्रू हम कस्टमर को ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फाई कर सकें, अपना प्रॉफिट बढ़ा सकें और अपने प्रोडक्ट की जो डिमांड है मार्केट में वो इंक्रीज कर सकें। Customer service has several aspects since it is an important consideration for success of physical distribution system and every company designs and enforce customer service policy. Physical distribution system has several aspects. तो आपका जो फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी बिजनेस के, कह सकते हैं प्रॉफिट के लिए, किसी बिजनेस की सक्सेस के लिए। और इसके अंदर जब हम फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को बनाते हैं तो इसके अंदर हम फोकस रखते हैं, कंसीडर करते हैं अपनी कस्टमर सर्विस पॉलिसी को, हम किस तरह इस डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू अपने कस्टमर्स को बेटर से बेटर सर्विस दे पाएँ। तो इसके अंदर भी कुछ एस्पेक्ट्स हैं, कुछ पॉइंट्स हैं जिसके थ्रू हम कस्टमर्स को बेटर सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। तो सबसे पहला होता है स्टॉक अवेलेबिलिटी। अब इसके अंदर होता है कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो कस्टमर को सेल के दौरान या कस्ट-, जो सर्विस पॉइंट है वहाँ पर ईजिली अवेलेबल हो सके, क्योंकि अगर कस्टमर कोई चीज़ प्र-, अ, परचेस करना आता है, वो किसी प्रोडक्ट को लेना चाहता है, तो उस कंडीशन में वो आप उसे तभी वो प्रोडक्ट, अ, सेल कर पाओगे, तभी उस प्रोडक्ट को परचेस कर पाएगा जब आपके पास स्टॉक अवेलेबल हो, उसकी नीड के हिसाब से, उसकी कंडीशंस के हिसाब से। तो सबसे पहली जो सर्विस का पॉइंट होता है स्टॉक अवेलेबिलिटी। इसके अंदर अपने टाइम, अ, टाइम पर अपने प्रोडक्ट्स की अवेलेबिलिटी का ध्यान रखते हैं। जब हमारी सेल्स बढ़ती है, हमें एक एस्टिमेशन होता है, तो उसके हिसाब से अपने स्टॉक्स को बढ़ाते हैं। अपनी जो एक होती है कि हमारी इस टाइम स्टॉक बढ़ेगी, चाहे वो फेस्टिवल सेल्स हो, चाहे आपके कोई स्पेशल ओकेशंस हो, तो हमें एक, अ, नॉर्मली एक आइडिया होता है कि हमारी सेल्स बढ़ेगी, तो वहाँ पर अपने जो स्टॉक्स की अवेलेबिलिटी होती है उस चीज़ को मेंटेन रखना, अपनी इन्वेंट्री को प्रॉपर हैंडल करना, उसका प्रॉपर मैनेजमेंट रखना। दूसरा होता है डिलीवरी फ्रीक्वेंटली। अब डिलीवरी होता है कि जब भी आप किसी प्रोडक्ट को कस्टमर को सेल करते हो तो कस्टमर चाहता है कि वो प्रोडक्ट उसे जल्दी से जल्दी प्रोडक्ट उसको कम से कम टाइम पर पहुंच जाए।
तो अब आपके पास जो भी रिटेल स्टोर्स होते हैं उनके पास आपके पास इतना स्टोर या इतना स्पेस नहीं होता कि आप टोटल के टोटल बल्क को उसके अंदर स्टोर कर सकें। तो आपको यहाँ पर चाहिए कि आपकी जो डिलीवरी हो वो फ्रीक्वेंटली हो, मतलब जैसे आपका ऑर्डर आता है आपके पास, आप उसको प्लेस करो, आपके पास जो स्टॉक्स थे उसको ट्रांजिट करो, उसको कस्टमर को हैंड करो और उसके बाद अपने नए स्टॉक्स को फिर से लेके आओ। तो आपकी जो डिलीवरी होनी चाहिए वो फ्रीक्वेंटली होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपकी ज़्यादा डिलीवरी हो जाएगी एक साथ इकट्ठी तो उस कंडीशन में आप उन ऑर्डर्स को फुलफिल नहीं कर पाओगे, उन ऑर्डर्स को प्लेस नहीं कर पाओगे। ऑर्डर साइकिल टाइम, अब इसके अंदर होता है कि जब कोई भी ऑर्डर को प्लेस करता है और उसके बाद जब उस ऑर्डर को हम उस तक पहुंचाते हैं, मतलब जब तक उसके पास शिपमेंट होती है, इसके बीच में जो टाइम होता है हमें वो टाइम कम से कम करना चाहिए, क्योंकि जितना टाइम कम होगा कस्टमर को वो प्रोडक्ट उतनी जल्दी ही मिल पाएगा और वो उतना ज़्यादा ही सेटिस्फाई होएगा हमारे प्रोडक्ट से। नेक्स्ट आपका on schedule delivery, timely delivery. अब जैसे कि अगर कोई आपका ऑर्डर को प्लेस करता है तो उससे रिलेटेड हम उसको एक एस्टिमेटेड टाइम देती है आपकी जो कोरियर कंपनीज है, आपके जो बिजनेस है, कि इस टाइम के अंदर आपका प्रोडक्ट आपको डिलीवर हो जाएगा। तो वो जो काम होता है वो एकदम शेड्यूल वाइज हो, टाइमली डिलीवरी हो, ये ना हो कि आपने टाइम तो दिया संडे का और आपका प्रोडक्ट पहुंचा है वेडनेसडे या थर्सडे को, तो वो आपको नहीं होना चाहिए। आप जो टाइम उन्हें शेड्यूल करो, जो उन्हें प्रोवाइड करो डाटा पहले से डिलीवरी के लिए, आप उसी टाइम पर अपने प्रोडक्ट को डिलीवर करो उनके पास। लास्ट पॉइंट आपका डिलीवरी रिलायबिलिटी। डिलीवरी रिलायबिलिटी के अंदर हम बात करते हैं कि इसके अंदर जैसे हमारे बहुत सारे क्लाइंट्स होते हैं कि वो सिर्फ हमारे एक तरह से हमारे ब्रांड के नाम से या हमारे प्रोडक्ट की क्वालिटी के हिसाब से ही हमसे जुड़े होते हैं, हमसे कनेक्ट रहते हैं, एक तरह से ट्रस्ट करते हैं हमारी ब्रांड के ऊपर, हमारे प्रोडक्ट्स के ऊपर, हमारे जो सर्विसेज के ऊपर। तो उन्हें जो हमारी सर्विस हम हमारी जो सर्विस है उन्हें टाइम पर दी जाए, सारे प्रोडक्ट उन्हें बेटर क्वालिटी में दिए जाएँ, उनकी डिलीवरी सिस्टम्स को मेंटेन रखा जाए। ये ना हो कि अगर उन्हें कोई आज डिलीवरी करी डिमांड करी है तो उसको 10 दिन बाद या 12 दिन बाद दिया जाए। हम मैक्सिमाइज जितना ज़्यादा कर सकें हमारी जो रिलायबिलिटी होती है डिलीवरी की वो हमें बढ़ानी चाहिए, क्योंकि जितना हमारा कस्टमर हमारे ऊपर ट्रस्ट करेगा उतना ही वो हमसे ट्रेड करेगा, हमसे परचेज करेगा, हमसे बाय करेगा। तो ये होता है कस्टमर सर्विस की इन पॉइंट्स को फोकस कर कर हम जो कस्टमर सर्विस होती है उसको बढ़ा सकते हैं, और इसके थ्रू ही जब हमारी कस्टमर सर्विस अच्छी होगी तभी हमारा कस्टमर हमारे ऊपर ट्रस्ट करेगा, हमारे प्रोडक्ट सेटिस्फाई होगा। अब स्ट्रेटेजिक लॉजिस्टिक्स प्लानिंग, अब इसके अंदर strategic logistics planning comprise of physical distribution planning and manufacturing planning. इसके अंदर आपका क्या क्या आ जाता है? इसके अंदर आता है आपका फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन प्लानिंग और मैन्युफैक्चरिंग प्लानिंग, कि आपको किस तरह प्रोडक्ट को बनाना है और किस तरह उसको प्रोडक्शन से लेकर कस्टमर तक पहुंचाना है। तो इसके अंदर आपका लॉजिस्टिक प्लानिंग के अंदर यही आता है।
Manufacturing planning includes aspects like location, number, capacity of manufacturing plan, plants, types of production plan, vertical integration, product to be produced, etcetera. अब मैन्युफैक्चरिंग प्लानिंग के अंदर क्या क्या आता है? मैन्युफैक्चरिंग के अंदर कि आपको कहाँ पर प्रोडक्ट को बनाना है, कितने नंबर्स में बनाना है, उसकी कैपेसिटी कितनी है आपके प्लांट्स की मैन्युफैक्चर करने की, आपका प्रोडक्शन प्लान क्या है, आपका जो इंटीग्रेशन होगा आपके अलग अलग डिपार्टमेंट्स में, वो वर्टिकल होगा, हॉरिजॉन्टल होगा, या आपको किस तरह के प्रोडक्ट कितनी मात्रा में वो तैयार करने हैं। ये तो सब होता है आपका मैन्युफैक्चरिंग प्लानिंग, मतलब आपके प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने से रिलेटेड का। और दूसरा होता है फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन इंक्लूड्स। इसके अंदर होता है कि आप किस तरह के वेयर हाउस का यूज़ करोगे, आपके वेयर हाउस की लोकेशन कहाँ पर है, आपके वेयर हाउस की कैपेसिटी कितनी है, कितने नंबर्स आपके पास वेयर हाउस, आप किस तरह के मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट का यूज़ करोगे वेयर हाउस तक प्रोडक्ट को पहुँचाने में, आपका कैरियर सिलेक्शन क्या है, आपका मटेरियल प्लानिंग क्या है। तो ये सब कुछ होते हैं आपके फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर। बात करते हैं major aspects of strategic logistic planning. जब भी हम बात करते हैं कि स्ट्रेटेजिक लॉजिस्टिक प्लानिंग के बारे में, तो उसके कुछ मेजर एस्पेक्ट्स हैं जो हमारे इफेक्ट करते हैं हमारी स्ट्रेटेजिक पॉलिसी को। तो सबसे पहला होता है लेवरेजिंग लॉजिस्टिक्स, जिसके अंदर हम बात करेंगे कि किस तरह हमारा जो लॉजिस्टिक्स है उसको हम किस तरह यूज करें, बेनिफिट उसका किस तरह उठाएँ कि जिसके थ्रू हम अपने मार्केट में अदर प्रोडक्ट से अपने प्रोडक्ट को बेटर दिखा सके। मतलब इसके अंदर हम यूज़ करते हैं कि आजकल हर प्रोडक्ट एक दूसरे सिमिलर ही हो चुके हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी जो है कहीं ना कहीं सारे एक जैसी ही यूज़ कर रहे हैं। तो हमें ज़रूरत है, बिजनेस को ज़रूरत होती है कि अपने प्रोडक्ट को दूसरे प्रोडक्ट से बेटर दिखाने की, सुपीरियर दिखाने के लिए। तो हम यहाँ पर लॉजिस्टिक्स का यूज़ करते हैं अपने प्रोडक्ट को अपने कॉम्पिटिटर से अलग दिखाने के लिए। दूसरा होता है इवैल्यूएशन इम्पैक्ट। अब इवैल्यूएशन इम्पैक्ट की बात करें तो इसके अंदर होता है हमारा जो फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन हो उसको हम इम्प्रूव करते हैं, किस तरह हम अपने प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्टिवली अपने कस्टमर तक पहुंचा सकें। यहाँ पर इन चीज़ के लिए वर्क किया जाता है, इन चीज़ की पॉलिसीज के बारे में देखा जाता है, इफेक्ट्स को रीड किया जाता है। और लास्ट होता है आपका सपोर्टिंग कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजिक प्लान। अब इसके अंदर होता है कि हम जो डेवलप करते हैं अपना लॉजिस्टिक प्लान्स, वो हमारे कॉर्पोरेट प्लान, प्लान को सपोर्ट करे और एफिशिएंट वर्किंग करे पूरे सिस्टम के लिए। क्योंकि ये नहीं है कि हम कोई भी लॉजिस्टिक प्लान बना ले, लेकिन हमें ये भी देखना होता है हमारा जो लॉजिस्टिक्स प्लान है वो हमारे कॉर्पोरेट प्लान को, प्लान को या हमारे कह सकते हैं जो हमारा ऑब्जेक्टिव है, हमारा जो गोल है बिजनेस का, उसको पूरा कर पाएगा, वो भी उसी के डायरेक्शन में चलना चाहिए जो कि डायरेक्शन हमारे बिजनेस गोल्स की है। तो ये होते हैं हमारे major aspects of strategic logical logistical planning के बारे में। अब बात करते हैं स्ट्रेटेजिक डिस्ट्रीब्यूशन अरेंजमेंट। अब लॉजिस्टिक डिस्ट्रीब्यूशन अरेंजमेंट के बारे में बात करेंगे। इसके अंदर होता है कि किस तरह का आप मेथड को यूज़ करोगे अरेंजमेंट का मतलब जब आप डिस्ट्रीब्यूशन करोगे अपने प्रोडक्ट का तो उसको किस तरह डिस्ट्रीब्यूट करोगे। इसमें सबसे पहला जो है direct shipment from production plan. अब इसके अंदर होता है कि हम अपने जो प्रोडक्ट की डिलीवरी करते हैं, अपने कस्टमर्स को भेजते हैं प्रोडक्ट, वो सीधा हमारे प्रोडक्शन हाउस से डायरेक्ट कस्टमर को भेजा जाता है। इसके अंदर नॉर्मली हम कह सकते हैं जो हमारे लार्ज कस्टमर्स होते हैं या जो बल्क कस्टमर्स होते हैं उनके लिए हम इसका यूज़ करते हैं, क्योंकि वो किसी प्रोडक्ट को बल्क में परचेज करते हैं तो उनके लिए हम टोटल प्रोडक्शन अपने प्रोडक्शन प्लान में करते हैं, उसके बाद वहीं से डायरेक्ट उसको डिलीवरी कर देते हैं। तो ये होता हमारा direct shipment from production plant. दूसरा होता है direct shipment from production line. अब प्रोडक्शन लाइन की बात करें कि इसके अंदर होता है कि आपका जो वेंडर स्टॉक होता है, अब इसे आप प्रोडक्शन लाइन भी कह सकते हैं या फिर इसे आप कह सकते हैं वेंडर स्टॉक। अब आपकी जैसे ही कस्टमर की रिक्वायरमेंट होती है, वो अपनी क्वांटिटी को देखता है, क्वालिटी को देखता है, और उसके बाद यहाँ पर होता है कि आपकी जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होती है, क्योंकि जितनी आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लगेगी वो आपकी प्रोडक्ट पे होती है, लेकिन आप जितना ज़्यादा प्रोडक्ट, जितने ज़्यादा प्रोडक्ट को एक साथ ट्रांसपोर्ट करोगे, आपकी जो कॉस्ट होती है प्रोडक्ट की कम हो जाती है। तो इसके अंदर होता है कि आपकी जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होती है वो सबसे कम होती है, क्योंकि इसके अंदर हम एक तरह से डायरेक्ट शिपमेंट करते हैं, डायरेक्ट ट्रांसफर करते हैं अपने प्रोडक्ट को कस्टमर तक with the use of vendor, क्योंकि हमने किसी वेंडर को प्रोडक्ट भेजा, उसके बाद उस वेंडर का ये ड्यूटी होती है, परफॉर्मेंस होती है, काम होता है कि वो उस प्रोडक्ट को फाइनल कस्टमर तक पहुंचा देता है। लास्ट होता है शिपमेंट थ्रू वेयर हाउस। अब इसके अंदर होता है कि हम अपने प्रोडक्ट को अपने वेयर हाउस में सिक्योर करते हैं, कह, कह सकते हैं एक तरह से सेफ रखते हैं, और जैसी जैसी हमारे पास नीड आती है, नीड डिमांड होती है, उसी के हिसाब से हम अपने प्रोडक्ट को वहाँ पर से कह सकते हैं ट्रांसफ़र करते रहते हैं। नॉर्मली इसके अंदर जो यूज़ किया जाता है ये पेरिशेबल आइटम्स के लिए यूज़ करते हैं वेयर हाउस का कॉन्सेप्ट को, और इसके अंदर जो हम डिलीवरी करते हैं या हमारा जो ट्रांसफ़र करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, वो छोटी मात्रा में किया जाता है। तो पहले में होता है कि हम अपने जो शिपमेंट करते हैं प्रोडक्ट की वो डायरेक्ट प्रोडक्शन प्लांट्स, प्लांट से करते हैं। दूसरे में हम जो शिपमेंट करते हैं वो एक तरह से वेंडर के थ्रू करते हैं या हमारा वेंडर स्टॉक उस चीज़ को करता है। और तीसरा होता है यहाँ पर हम जो शिपमेंट करते हैं वो वेयर हाउस से करते हैं। वेयर हाउस से हम उन प्रोडक्ट की करते हैं जो कि, अ, आपके पेरिशेबल आइटम्स होते हैं, जो कि कुछ ही टाइम में ख़राब हो जाते हैं, और ये बहुत छोटी मात्रा में, छोटे अमाउंट में इनको शिपमेंट किया जाता है। अब three concept, three important concept, अब इनके बारे में बात करते हैं कि जब हम लॉजिस्टिक्स या स्ट्रेटजिक की पॉलिसीज़ को बनाते हैं तो इनके बारे में हम किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो इसमें तीन तरह की आपके कॉन्सेप्ट हैं। पहला है कॉस्ट ट्रेड ऑफ, दूसरा है टोटल कॉस्ट कॉन्सेप्ट, तीसरा है द टोटल सिस्टम कॉन्सेप्ट। अब आपका जो पहला कॉन्सेप्ट है द कॉस्ट ट्रेड ऑफ, अब इसके अंदर हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि हमारी जो लॉजिस्टिक्स की जो कॉस्ट होती है, जो डिस्ट्रीब्यूशन की कॉस्ट होती है, उसको तो हम मिनिमम करना चाहते हैं और अपना जो कस्टमर सेटिस्फेक्शन होता है उसको मैक्सिमाइज करना चाहते हैं। लेकिन जब भी अगर आप किसी भी एक चीज़ को, जैसे अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट को कम करने की बात करें, तो जैसे ही हम डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट को कम करेंगे हमारा जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो भी कम हो जाएगा। और अगर हम अपने कस्टमर के सेटिस्फेक्शन को बढ़ाना चाहते हैं तो हमारी कहीं ना कहीं जो डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट है वो भी मैक्सिमाइज होने लगेगी, लेकिन हम तो उसे मिनिमाइज करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो ट्रेडर होता है, हमारे जो बिजनेस यूनिट्स हैं, वो आपकी जो डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट है और जो कस्टमर सेटिस्फेक्शन है, इन दोनों के बीच में एक बैलेंस बना के चलते हैं, इन दोनों के बीच में एक ऐसा कंसिडरेशन बनाते हैं जिसके थ्रू वो इन दोनों चीज़ों को बैलेंस कर सकें एक ऐसे लेवल पर जहाँ पर वो अपने कॉस्ट को तो मिनिमाइज कर पाएँ और अपने कस्टमर सेटिस्फेक्शन को मैक्सिमाइज कर पाएँ। दूसरा होता है द टोटल कॉस्ट कॉन्सेप्ट. अब इसके अंदर होता है कि हम डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जितने भी मेथड्स का यूज़ करते हैं, अल्टरनेटिव्स हमारे पास जो भी हैं, हम उन सभी को रीड करते हैं, उन सभी को एनालाइज करते हैं और देखते हैं कि किस तरह के अल्टरनेटिव्स को यूज़ कर कर हम अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को कम करके अपने कस्टमर सेटिस्फैक्शन को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। इसके ऊपर वाले में था कि हमारे पास मेथड भी भाई एक ही था और हम सेटिस्फैक्शन को बढ़ाना चाहते हैं, तो उसमें हमारे पास कोई चूज नहीं कर सकते डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। हमारे पास चैनल फिक्स है हमारा, हम उस चैनल पे देखेंगे कि हम कितनी मात्रा में अपने प्रोडक्ट को वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट करें। लेकिन अब इसके अंदर होता है कि हम, हमारे पास बहुत सारे चैनल्स होते हैं डिस्ट्रीब्यूशन के, और उसके बाद हम उनमें से किसी एक चैनल को चूज करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, जो कि हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को कम से कम करे या प्रोडक्शन डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट होती है उसको कम से कम करता है। तीसरा होता है द टोटल सिस्टम कॉन्सेप्ट. अब इसके अंदर देखेंगे integration of all components of physical system which impact the market at the same time and the work in synergy. The total system concept is derived from total cost concept and practically it is the most commonly used concept. अब जो टोटल सिस्टम कॉन्सेप्ट है ये आपका टोटल कॉस्ट कॉन्सेप्ट से आपको इसे डिराइव किया गया है। इसके अंदर वो सारे कंपोनेंट्स का इंटीग्रेशन होता है जो कि फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंदर आते हैं। इसके अंदर हम देखते हैं कि किस तरह हम अपने प्रोडक्ट को इसलिए डिलीवर कर पाएँगे, डिस्ट्रीब्यूट कर पाएँगे मार्केट में, और किस तरह हम उस वर्क को वहाँ पर जो परफॉर्मेंस की जाती है, जो वर्क होता है डिस्ट्रीब्यूशन का, चाहे इन्वेंट्री का, चाहे रिकॉर्डिंग का, चाहे आपके मैन्युफैक्चर का है, उन सभी को हम किस तरह इफेक्टिवली कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा बेटर वे में। तो ये थे आपके तीन important concept, the cost trade off, दूसरा था आपका टोटल कॉस्ट कॉन्सेप्ट, तीसरा था आपका द टोटल सिस्टम कॉन्सेप्ट। अब इन्वायरमेंट ऑफ फॉरेन ट्रेड। अब जैसा कि हर कंट्री के अलग-अलग रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस होती हैं, डिमांड होती हैं, कंपटीशन होती हैं, तो ये नहीं है कि जिस तरह की हमने अपनी कंट्री में Logistics की या कह सकते हैं मार्केटिंग की स्ट्रेटजीज बनाई है, वो हर कंट्री में इफेक्टिवली हो। तो हर कंट्री के लिए हमें कुछ चीज़ों को फोकस करना होता है, कंसीडर करना होता है इन डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रेटजीज को बनाने के लिए, क्योंकि हर कंट्रीज़ के कह सकते हैं आपके अलग डेमोग्राफिक एरिया है, उनकी ज्योग्राफी अलग है, उनकी नीड अलग है, कॉम्पिटिटर्स अलग है या उनके रूल्स रेगुलेशंस अलग है, क्योंकि हर कंट्री एक दूसरे से एकदम डिफरेंट है। अब नेचर ऑफ इंटरनेशनल डिस्ट्रीब्यूशन, अब बात करते हैं नेचर ऑफ इंटरनेशनल डिस्ट्रीब्यूशन। तो जब हम इंटरनेशनल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो वहाँ पर हम किन किन चीज़ों को ध्यान रखते हैं उस पॉलिसी को बनाने के लिए, उसका जो नेचर होता है। तो सबसे पहला कॉम्पिटिशन। तो कॉम्पिटिशन होता है कि हम इंटरनेशनल लेवल पे अपने प्रोडक्ट को जल्दी से जल्दी पहुँचाने की कोशिश करते हैं कस्टमर की नीड पर। लेकिन अगर आप इंडिया से ट्रेड कर रहे हैं और आप यूएसए में ट्रेड कर रहे हैं, तो अगर यूएसए का कोई आपका ट्रेडर है वो आपसे परचेज करता है, तो आप इंडिया से अगर उसको प्रोडक्ट भेजोगे तो काफ़ी टाइम तक वो ट्रांजिट में रहेगा, इतने टाइम तक आपका प्रोडक्ट ट्रांसपोर्ट के सिस्टम में रहेगा, हो सकता है आपका प्रोडक्ट वहाँ पर कहीं पर रुक जाए या कहीं पर कह सकते हैं उसको रोक लिया जाए या वो फंस जाए किसी ऐसी कंडीशन में कि जहाँ पर उसको ब्लॉक कर दिया जाए आपके प्रोडक्ट को। तो वहाँ पर ऐसी कंडीशन होती है कि हम चाहते हैं हम अपने कंपटीशन को तभी कर पाएँगे इफेक्टिवली जब हम अपने प्रोडक्ट को जल्दी से जल्दी अपने कस्टमर को पहुँचा सकें। तो इसके अंदर हम कोशिश करते हैं कि अपना जो प्रोडक्शन हाउस है उसी कंट्री में उसी स्पेस पर फिक्स करें, उसी जगह पर फिक्स करें जहाँ पर कि हमारे प्रोडक्ट की डिमांड है। इसके थ्रू एक तो हमारी जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो भी कम होगी, हमारा जो टाइम होता है वो कम लगेगा, हमारा जो फंड ब्लॉक होने का, हमारे जो गुड्स को ब्लॉक होने का डर होता है, हमारे पास रिस्क होता है, वो भी कम हो जाएगा। जल्दी से जल्दी कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को परचेज कर पाएगा, ले पाएगा। दूसरा होता है गवर्नमेंट रेगुलेशंस। तो हर किसी कंट्रीज के अलग रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, चाहे पैकिंग उनके रूल्स रेगुलेशंस हो, चाहे एम्प्लॉयमेंट रेगुलेशंस हो, इंडस्ट्रियल ग्रोथ हो, रॉ मटेरियल को किस तरह यूज़ करना है, तो इन सभी को आपको कंसीडर करना होता है जब भी आप इंटरनेशनल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं। अदर रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स के अंदर अगर हम बात करें तो डॉक्यूमेंटेशंस एंड ट्रेड जोन्स। तो डॉक्यूमेंटेशंस के बारे में बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट्स जो होता है आपका बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में, क्योंकि जब भी आप इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स की नीड होती है अपने वर्क को करने के लिए। तो एक तरह से ये बैरियर का काम भी करते हैं, आपके वर्क को डिले करते हैं, आपके डिस्ट्रीब्यूशन साइकिल को, क्योंकि अगर आपका जगह जगह आपको डॉक्यूमेंटेशन वर्क करना होंगे, हर जगह आपके पेपर्स चेक किए जाएँगे, तो उसमें जो आपका जो टाइम पीरियड होता है डिलीवरी का वो कहीं ना कहीं बढ़ जाता है, तो वो भी आपको ध्यान रखना होता है। नेक्स्ट है आपका ट्रेड जोन्स। ट्रेड जोन्स होते हैं कि कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पर गवर्नमेंट ने गुड्स की जो मूवमेंट होती है उसको फ्री, कैसे है, फ्री अलाउ कर रखा है, उसकी परमिशन दे रखी है कि वहां पर वो अपने गुड्स की मूवमेंट को फ्रीली कर सकते हैं विदाउट एनी अथॉरिटी की परमिशन के। लास्ट आपका फ्राइट रेट एंड ट्रांसपोर्टेशन। और फ्राइट रेट की बात करें कि जब भी आप अपने प्रोडक्ट को एक कंट्री से दूसरी कंट्री में भेजते हैं तो आप देखते हैं कि किस तरह के आप ट्रांसपोर्ट का यूज़ कर रहे हैं, किस तरह का आपका फ्लाइट रेट लगेगा। अगर आप किसी नियर कंट्री में अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपकी जो डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट है वो कम लगेगी। लेकिन अगर अभी आप यहाँ पर किसी दूर की कंपनी कंट्री में, जैसे यूएसए है या आपकी रशिया है, वहाँ पर या ऑस्ट्रेलिया है, तो वहाँ पर अगर आप अपने प्रोडक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं तो वहाँ पर आपकी जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा आएगी। तो इन चीज़ों को ध्यान रखा जाता है, कंसीडर किया जाता है आपके इंटरनेशनल डिस्ट्रीब्यूशन में। Challenge of the market place. There are several challenge in market place which compel the logistician to to look beyond current economic environment. The primary factors involved cost of capital. तो सबसे पहला जो फैक्टर होता है आपका मार्केट प्लेस में आपके लॉजिस्टिक्स से रिलेटेड कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितनी आएगी वहाँ पर आपको अपने डिस्ट्रीब्यूशन को सेट करने में, चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन को क्रिएट करने में। दूसरा होता है periodic economic swings which tends to hit hard the international player. कि जैसे इंटरनेशनल स्विंग की बात करें, इकोनॉमिक स्विंग का मतलब होता है कई बार हमारी जो करेंसी की वैल्यू होती है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है, कई बार वो जो वैल्यू होती है वो एकदम से डिक्रीज हो जाती है। तो हमें ये भी ध्यान रखना होता है किस तरह की कंडीशंस को, किस तरह के प्लान्स को हम डेवलप करें जिसके थ्रू जो हमारी करेंसी की वैल्यू है, जो इकोनॉमिक स्विंग्स है किसी कंट्री का, वो हमें एक तरह से हिट ना करें। जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं उनको हिट करने, बहुत ज़्यादा हिट करते हैं आपकी इकोनॉमिक स्विंग्स। एक तरह से चैलेंज होते हैं लॉजिस्टिशियंस के लिए कि वो इस तरह की पॉलिसीज को बनाएँ जिसके थ्रू वो इन तरह के रिस्क को नेग्लेक्ट कर सकें। These compel frequent changes in the subsystem and strategies. A company's supply chain can be externally and internally affected. The external effect is reflected on its global supplies and are affected in its internal supply. Thus, the objectives for functioning of supply chain are in conflict within and across the organization. तो आपके जो भी रीजंस होते हैं, चाहे इकोनॉमिक स्विंग्स हो, चाहे आपकी कॉस्ट ऑफ कैपिटल हो, ये हमारी जो सब सिस्टम है, जो हमारी स्ट्रेटजीज होती हैं डिस्ट्रीब्यूशन की, ये हमारी जो चेन होती है सप्लाई की, उनको इफेक्ट करती हैं। अगर हम इंटरनल इफेक्ट के बारे में बात करें तो ये हमारी जो ग्लोबल सप्लाईज होती है हमारे प्रोडक्ट की, उसको इफेक्ट करते हैं। तो जब भी हमारा जो ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, हम इस तरह की सप्लाई चेन को डेवलप करें, कॉन्फ्लिक्ट करें कि जिसके थ्रू वो हमारे ऑर्गेनाइजेशन को इफेक्ट ना कर पाएँ, ये कोई भी चेंज हमें इफेक्ट ना कर पाएँ। बात करते हैं बैलेंसिंग फंक्शनल ऑब्जेक्टिव्स। अब किस तरह हम अपने फंक्शनल ऑब्जेक्टिव को बैलेंस करते हैं, जिसके अंदर हम बात करते हैं कि किस तरह हम अपने जो ऑब्जेक्टिव होता है, चाहे हमारी मैन्युफैक्चरिंग है, मार्केटिंग है, सेल्स है, इन सभी को एक दूसरे से जोड़ रखा हमने, क्योंकि हमें पता है ये सारी जो जितनी भी टर्म्स हैं ये कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़ी हैं और इन सब का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है ओवरकम होना चाहिए, इनका एक ही होना चाहिए। तो उसके बारे में बात करते हैं कि उनको हम किस तरह बैलेंस करें। तो सबसे पहला है marketing and sales strategies demand characteristics. अब इसके अंदर बात करी गई है कि हम किन चीज़ों को कंसीडर्स करते हैं इन ऑब्जेक्टिव्स को या इसको बैलेंस करने के लिए। तो सबसे पहले हमें कंसीडर करना होता है हमारी मार्केटिंग स्ट्रेटजीज, सेल्स स्ट्रेटजीज और हमारी डिमांड करेक्टरिस्टिक्स कि किस तरह हमारी मार्केटिंग है, किस तरह हमारी सेल्स स्ट्रेटजीज है और किस तरह हमारी डिमांड करेक्टरिस्टिक्स है। इन तीनों को कंसीडर करने के बाद ही हम अपनी फंक्शनल ऑब्जेक्टिव्स को बैलेंस कर सकते हैं। दूसरा होता है inventory management, procurement and manufacturing strategies, lead time. दूसरे में देखते हैं हम कि हमारा जो इन्वेंट्री मैनेजमेंट है, हम कितना स्टॉक एक जगह पे रखते हैं, कितना हमारे उस पर कॉस्टिंग आती है, चाहे वेयर हाउस की कॉस्टिंग हो, चाहे उसके रख रखाव की कॉस्टिंग हो, हम किस, किस तरह उस इन्वेंट्री को संभाल रहे हैं, किस तरह हमारी मैन्युफैक्चरिंग की स्ट्रेटजीज हैं कि हम किस तरह नीड के हिसाब से कितने प्रोडक्ट को एक टाइम पे मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, या क्या लीड टाइम होता है हमारा कि ऑर्डर आने के बाद उस प्रोडक्ट को शिपमेंट करने तक का। तीसरा होता है product strategy change in demand and trends. तीसरे में होता है कि अगर हमारी प्रोडक्ट की डिमांड चेंज होती है तो वहाँ पर हम किस तरह की स्ट्रेटजीज का यूज़ करेंगे, क्योंकि आपकी जो डिमांड होती है, जो आपके ट्रेंड्स होते हैं इंटरनेशनल मार्केट में, वो कभी भी कांस्टेंट नहीं रहते, वो टाइम टू टाइम चेंज होते रहते हैं। Integration of system functions in international supply chain. अब इसके अंदर हम बात करेंगे कि किस तरह का इंटीग्रेशन सिस्टम होता है, किस तरह वर्क करता है इंटरनेशनल सप्लाई चेन के अंदर। तो नॉर्मली हमारे यहाँ पर या हमारे पास यहाँ पर दो तरह के फंक्शन होते हैं, एक होता है हॉरिजॉन्टल इंटीग्रेशन, एक होता है वर्टिकल इंटीग्रेशन, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। तो अगर हम हॉरिजॉन्टल की बात करें तो उसके अंदर हम तीन तरह से इंटीग्रेशन करते हैं अपने ऑर्गेनाइजेशन का। एक होता है सबसे जो अपर लेवल होता है वो होता है स्ट्रेटेजिक लेवल, वो एक तरह से हमारी ऑब्जेक्टिव्स और पॉलिसीज के बारे में वर्क करता है, किस तरह पॉलिसीज बनाई जाएंगी, कौन-कौन सी पॉलिसीज को डेवलप करना है, बनाना है और हमारे क्या ऑब्जेक्टिव्स होंगे। ये लेवल आपके इंटीग्रेशन करता है स्ट्रेटेजिक लेवल पे, ये आपका अपर लेवल होता है। दूसरे लेवल पे होता है जो इंटीग्रेशन टैक्टिकल लेवल, ये एक तरह से आपके प्लान्स और फोरकास्ट, मतलब आपके प्लान्स को, आपका जो फोरकास्ट आपने दिया है उस चीज़ पे आप वर्क करना होता है, उसको किस तरह इंप्लीमेंट किया जाएगा आपके ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर। अब तीसरे में होता है ऑपरेशनल लेवल, इसके अंदर कंट्रोल एंड शेड्यूल, मतलब उस वर्क को किया जाता है, उसका प्रोडक्शन किया जा रहा है, उसको मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है, पैकिंग की जा रही है, वेयर हाउसिंग के लिए ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है। तो इसके अंदर नॉर्मली सारे आपके वर्क आ जाते हैं। ये होता है आपका हॉरिजॉन्टल आपका इंटीग्रेशन, मतलब एक ऊपर लेवल से लेकर नीचे लेवल तक इनके बीच में इंटीग्रेशन होना चाहिए, एक दूसरे से कनेक्ट होने चाहिए, जिसके थ्रू अपनी सप्लाई चेन को इफेक्टिवली कर सकें। और दूसरा होता है आपका वर्टिकल इंटीग्रेशन। अब इसके अंदर होता है कि हम सिर्फ लोअर लेवल के बारे में बात करते हैं, इसके अंदर जैसे हमारा फंक्शनल ग्रुप है, प्रोडक्शन ग्रुप है, या लॉजिस्टिक्स ग्रुप्स है, या सप्लाई ग्रुप है, जो हमारे डिपार्टमेंट होते हैं सारे, इन सभी के बीच में एक तरह से एक इंटीग्रेशन होना चाहिए, इन्हें पता होना चाहिए कि कितनी हमारे पास प्रोडक्शन हो रहा है, तो उसी के हिसाब से हम लॉजिस्टिक्स का यूज़ करें, या कितनी सप्लाई है मार्केट में उसके हिसाब से हम अपना प्रोडक्शन करें। तो ये सारे जो डिपार्टमेंट होते हैं ये एक दूसरे से इंटीग्रेट होते हैं, एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे सप्लाई चेन की, तो वहाँ पर जो यूज़ किया जाता है आपका जो सिस्टम है इंटीग्रेशन का, वो होलिस्टिक होता है। उसके अंदर हम अपने वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल इन दोनों इंटीग्रेशंस को यूज़ करते हैं।
हॉरिजॉन्टल मतलब आपके जितने भी लेवल है मैनेजमेंट के, चाहे टॉप लेवल है, मिडल लेवल है या लोअर लेवल है, वो उस चीज़ को इंटीग्रेट करता है, एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। वहाँ पर अपने जो इंटरनेशनल सप्लाई चेन होती है उसके डिसीजंस के लिए, उसकी पॉलिसीज़ के लिए, उसके प्लान्स के लिए। और आपका जो वर्टिकल इंटीग्रेशन होता है वहाँ पर उसके फंक्शंस के लिए, प्रोडक्शंस के लिए, Logistics के लिए, सप्लाई के लिए, इन सभी के लिए एक दूसरे से इंटीग्रेट होते हैं। तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है वो होलिस्टिक इंटीग्रेशन होता है, जिसको कि इंटरनेशनल लेवल पे यूज़ किया जाता है अपनी सप्लाई चेन के लिए। अब बहुत से ऐसे चैलेंजेस हैं जो कि यूज़ कंसीडर किए जाते हैं जब हम यूज़ करते हैं होलिस्टिक अप्रोच। तो जब भी कोई भी आप अप्रोच यूज़ करते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे चैलेंज आते हैं उसको यूज़ करते वक्त। तो सबसे पहला होता है किसमें होता है more burden on senior management. अब आपका जो सीनियर मैनेजमेंट है वो आपका वर्टिकल कह सकते हैं इंटीग्रेशन को भी देखेगा, हॉरिजॉन्टल इंटीग्रेशन को भी देखेगा, तो उसके पास जो प्रेशर होता है, जो बर्डन होता है काम का, वो बहुत ज़्यादा हो जाता है आपके सीनियर मैनेजमेंट के पास। दूसरा होता है इसके अंदर आपको आपकी Logistics को कंसीडर करना होता है एज अ स्ट्रेटेजिक लेवल। मतलब अब आपकी जो Logistics है वो सिर्फ एक डिस्ट्रीब्यूशन का चैनल ना बनकर आपकी स्ट्रेटजीज का एक पार्ट बन गया है, एक एस्पेक्ट बन जाया बन गया है, उसके रूप में आपको उसको देखना पड़ता है, कंसीडर करना पड़ता है। लास्ट आपका inventory handling and management becomes more than buying. कई बार आपका जो इन्वेंट्री हैंडलिंग और मैनेजमेंट की कॉस्ट होती है वो आपकी बाइंग कॉस्ट से कहीं ज़्यादा हो जाती है। जब कॉस्ट ज़्यादा हो जाएगी तो वहाँ पर आपको लॉस उठाना पड़ेगा या आपकी जो डिमांड होगी वो मार्केट में कम हो जाएगी। तो ये था आपका integration of system functions in international supply chain. तो ये आपका चैप्टर खत्म होता है यूनिट टू। I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई इशू है, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, नहीं तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, good bye friends.